नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के ये वीडियो बिहार की आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि समाज कल्याण विभाग द्वारा अलग अलग ज़िलों में जांच शुरू हो चुकी है। ऐसे ही एक ज़िला में जांच किया गया जहां पर आंगनबाड़ी सेविकाओं द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन में बहुत कुछ अनियमितता पाई गई, जैसे कि आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप भी बिहार की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका हैं तो आपको इस प्रकार की गलती नहीं करनी है। देखिए, icds विभाग द्वारा ये पत्र जारी हुआ है सत्ताईस एक दो हज़ार बाईस को, जिसकी संचिका संख्या है तीन सौ पंचानवे। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds और सेवा में बाल विकास परियोजना पदाधिकारी बेलागंज गया। तो गया जिला में जो समाज कल्याण विभाग है उनके द्वारा जांच किया गया और जांच में क्या कुछ पाया गया यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इस लेटर का विषय दिया गया है वो आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन में पाए गए अनियमितता के संबंध में। नीचे आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि जब आपके आंगनबाड़ी केंद्रों पे जांच होगी तो आपको क्या गलती नहीं करनी है, कैसे आपको आंगनबाड़ी केंद्रों पे तैयारियां करके रखनी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए बढ़ते हैं इस लेटर में आगे। महाशय, उपर्युक्त विषयक प्रासंगिक पत्र के आलोक में कहना है कि दिनांक यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस एक दो हज़ार बाईस को प्रधान सचिव समाज कल्याण विभाग द्वारा आपके परियोजना अंतर्गत आंगनबाड़ी केंद्र तेईस एवं एक सौ चौवालीस का अचौक निरीक्षण किया गया। केंद्र संख्या तेईस एक किराए के मकान में साइज आठ बाई आठ फीट की जगह में संचालित किया जा रहा है। बच्चों के बैठने के लिए पूर्णतः अपर्याप्त जगह थी। जहां पर आंगनबाड़ी केंद्रों का जांच हुआ वहां पे देख सकते हैं केंद्र संख्या तेईस में किराए के भवन में आंगनबाड़ी केंद्र संचालित किए जा रहे थे, जहां पर आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों के बैठने के लिए जगह भी उपलब्ध नहीं थी। निरीक्षण के समय बच्चों को अंडा एवं खीर वितरण किया जा रहा था। केंद्र में पंजीकृत कुछ ही बच्चे आंगनबाड़ी केंद्र पे उपलब्ध थे। सेविका अनुपस्थित थी। बताया गया कि तबीयत खराब होने के कारण चली गई है, जबकि उन, उनकी उपस्थिति पंजी में दर्ज थी। आ, उसी जिला में दूसरे आंगनबाड़ी केंद्रों की निरीक्षण की गई, जहां पर केंद्र संख्या एक सौ चौवालीस दो बजे अपराह्न में अचौक निरीक्षण किया गया। जांचों उपरांत पाया गया कि सेविका सहायिका केंद्र पर उपस्थित पाई गई। चलिए वो ठीक है, बच्चे चले गए थे। आंगनबाड़ी केंद्र का अपना भवन है, परंतु तालाब का गंदा पानी भर जाने के कारण किराए के मकान में केंद्र संचालित किया जा रहा है।
आंगनबाड़ी केंद्र भवन के निरीक्षण के दौरान भवन में छः से नौ इंच गंदा पानी भरा गया। बाल विकास परियोजना पदाधिकारी बेलागंज के स्तर से इनके निस्तारण के लिए कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है। निरीक्षण पंजी के अवलोकन के पिछले एक वर्ष से अधिक समय से बाल विकास परियोजना पदाधिकारी द्वारा निरीक्षण नहीं किया गया। केंद्र संचालन के संबंध में सेविका द्वारा बताया गया 12 बजे मध्याह्न से 2 बजे अपराह्न तक केंद्र संचालन का निर्देश प्राप्त है। देखिए, जिस आंगनबाड़ी केंद्र संख्या 144 का निरीक्षण किया गया, वहां पर पाया गया कि 12 बजे से 2 बजे तक केंद्र का संचालन करना है, जबकि जो दिशा निर्देश दिए गए हैं पूर्व की भांति जो आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन है वो 10 बजे से 2 बजे तक किया गया है, लेकिन यहाँ पे जो सेविका बता रही है 12 बजे से लेकर 2 बजे तक केंद्र संचालन किए जाना है। तो देखिए, यहाँ पे बताया जा रहा है कि स्पष्ट करें कि किस परिस्थिति में वरीय पदाधिकारी के आदेश का अवहेलना करते हुए केंद्र संचालन समय के अवधि में परिवर्तित की गई है। तो उन सेविका के तहत कार्रवाई भी की जाएगी, जहां पर वो बता रही हैं कि 12 बजे से लेकर 2 बजे तक केंद्र का संचालन करना है, जबकि दो दस बजे से लेकर 2 बजे तक केंद्र संचालन के निर्देश दिए गए हैं। अतएव निर्देशित किया जाता है कि आंगनबाड़ी केंद्र संचालन में बरती गई अनियमितता के परिप्रेक्ष्य में निदेशालय द्वारा निर्गत पत्र 170 दिनांक 20/1/2017 एवं ससमय पर संशोधित दंड निरूपण मार्गदर्शिका के आलोक में दोषी आंगनबाड़ी केंद्र सेविका, सहायिका एवं महिला पर्यवेक्षिका के विरुद्ध कृत कार्रवाई करते हुए एक सप्ताह के अंदर अनुपालन प्रतिवेदन निदेशालय को उपलब्ध कराया जाए। तो देख सकते हैं, जिस जिला में इस प्रकार के अचौक निरीक्षण किया गया तो वहाँ पे आंगनबाड़ी सेविकाओं द्वारा क्या-क्या अनियमितता पाई गई। तो देखिए, आप लोगों को इस प्रकार की गलती नहीं करनी है। जैसे कि पूर्व की भांति जो दिशा निर्देश हैं, 10 बजे से 2 बजे तक आपको आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन करना है, बच्चों की उपस्थिति रखनी है, जो पोषाहार वितरण करना है, गर्म पका भोजन वो भी ससमय करना है, आपको ड्रेस कोड में अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पर रहना है। साथ ही साथ जो पोषण ट्रैकर ऐप में जो वर्क है उसको भी कंप्लीट रखना है। आपको अपने आंगनबाड़ी केंद्र पे जो भंडार पंजी, क्रय पंजी का जो रजिस्टर है उसको भी रखना है, ताकि जब भी आपके आंगनबाड़ी केंद्र पे जांच पहुंचे तो आप उससे पहले ही तैयार रहें। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें एंड इस वीडियो को अपने आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।